नमस्कार, News 24 देख रहे हैं आप। मैं हूं आशुकेश तिवारी और मेरे साथ है Sukesh Ranjan और आप News 24 का खास कार्यक्रम देख रहे हैं। 24 की Race Batayenge Sukesh. राजस्थान में कल बीजेपी की बहुत बड़ी बैठक हुई। बैठक इतनी बड़ी थी कि सुबह 3 बजे तक चली है वो बैठक। बैठक में Rajasthan BJP के तमाम बड़े नेता शामिल थे और JP Nadda, Amit Shah उस बैठक की ऐसे कह सकते हैं कि अध्यक्षता कर रहे थे। बैठक में राजस्थान विधानसभा चुनाव को लेकर बीजेपी में जितनी भी परेशानियां, नाराजगी चल रही थी, कहीं ना कहीं उन सभी परेशानियों को दूर करने की बात की गई और कहीं ना कहीं दूर की भी गई। उसी बैठक के बारे में बात करेंगे। सुकेश सर हमारे साथ मौजूद है। सर, आप इस बैठक को किस तरीके से देखते हैं और क्यों खास बताया जा रहा है राजस्थान में बीजेपी के लिए बैठक?
खास इसलिए है क्योंकि विधानसभा का चुनाव बहुत महत्वपूर्ण है 2024 के नजरिए से भी। खास इसलिए भी है क्योंकि वहां एक परिपाटी है कि पांच साल के बाद सत्ता बदल जाती है, एक बार कांग्रेस की, एक बार बीजेपी की।
जी।
दशकों से यही चल रहा है। खास इसलिए भी है क्योंकि कांग्रेस में बहुत सिर्फ फुटबॉल थी, बहुत घमासान था। उनके दो जो बड़े नेता हैं, मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और जो पहले उनके उप मुख्यमंत्री और प्रदेश के अध्यक्ष हुआ करते थे सचिन पायलट के बीच जो अनबन हुई और उसको एक तरीके से खत्म करने की कोशिश की गई, लेकिन गांठ अभी भी बनी हुई है, पड़ी हुई है।
बनी हुई।
महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि बीजेपी अपने सारे डिफरेंसेस को खत्म करना चाहती है। महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि बीजेपी शायद जेन नेक्स्ट की तरफ आगे बढ़ना चाहती है। और महत्वपूर्ण इसलिए भी है क्योंकि एक बहुत बड़ा हर्डल वहां Vasundhara raje के तौर पे है। आमतौर पे ये माना जा रहा है कि जो शीर्ष नेतृत्व है वो जेन नेक्स्ट की तैयारी में है, वो वसुंधरा से आगे देखना चाहता है।
जी।
पैन राजस्थान Vasundhara raje से बड़ी अभी भी उनके पास कोई नेता नहीं है। वो अभी भी वहां की सबसे बड़ी नेता के तौर पे देखी जाती है। और जब ये आप एक नए नेतृत्व की तलाश कर रहे हो और उसमें आप एक हर्डल देखते हो कि उनका इन्फ्लुएंस है, वो जगह खाली भी नहीं करना चाहती, तो ऐसे में ब्रेनस्टॉर्मिंग सेशन बहुत जरूरी हो जाता है। इसलिए दो बड़े नेता, पार्टी के अध्यक्ष, अभी तक ऐसा लग रहा था कि राजस्थान को बड़ा क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं बीजेपी के अध्यक्ष JP Nadda, लेकिन Amit Shah भी वहां पहुंचते हैं।
जी। पहुंच
8 घंटे की बैठक होती है, ये मैराथन बैठक है। और आपने बताया कि उसमें बीजेपी के सभी बड़े नेता राजस्थान के मौजूद थे। केंद्र से वहां Amit Shah और <clears throat> jp nadda थे, बीएल संतोष भी थे, संगठन महामंत्री वो भी थे, अरुण सिंह जो पार्टी के प्रभारी हैं वो भी थे, और जितने बड़े नेता हैं वहां, चाहे वो राठौर हों वसुंधरा के अलावा, चाहे वो gajendra singh shekhawat हो, चाहे आजकल बहुत प्रोमिनेंस दी जा रही है अर्जुन राम मेघवाल को, जिनको लॉ मिनिस्टर बनाया गया हो वो हो, चाहे पूर्व मंत्री और वहां सांसद हैं राज्यवर्धन सिंह राठौड़ वो हो, पूनिया हो, उनके प्रदेश अध्यक्ष हो, वो तमाम लोग, संगठन मंत्री हो, वो तमाम लोग, बड़े लोग बैठक में मौजूद थे।
JP Nadda मौजूद। जी। वो भी थे। जी। जी।
अब बैठक में क्या हुआ, हमने दर्शकों को बताया है कि शायद बीजेपी ये चाहती है कि शिवराज सिंह चौहान मध्य प्रदेश खाली करें, और खाली करने का एक संकेत भी वहां गया है मध्य प्रदेश में, जब उन्होंने नरेंद्र सिंह तोमर से लेकर फग्गन सिंह कुलस्ते से लेकर प्रहलाद पटेल से लेकर कैलाश विजयवर्गीय से लेकर राकेश सिंह, गणेश सिंह, रीति पाठक, तमाम ऐसे लोगों को चुनाव, चुनाव मैदान में उतार दिया है।
जी।
क्या यही फॉर्मूला अप्लाई करना चाहते हैं बीजेपी के लोग राजस्थान में?
राजस्थान में।
क्या ये एप्लीकेबल है? ऐसी खबरें आ रही हैं कि कुछ बड़े नेताओं को जो केंद्र में अभी अपना रोल प्ले कर रहे हैं, जो सांसद हैं, उनको चुनाव मैदान में उतरने के लिए कहा जा सकता है।
जी।
वो gajendra singh shekhawat हो सकते हैं, वो उसी इलाके से आते हैं जहां से प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं।
जी।
दरअसल उन्होंने प्रदेश के मुख्यमंत्री के बेटे को हराया है।
हम्म।
अर्जुन राम मेघवाल, उनको भी चुनाव मैदान में उतरने के लिए कहा जा सकता है, ऐसी खबरें हैं। राज्यवर्धन सिंह राठौर, एक्स ओलंपियन, ओलंपिक में हमारे लिए गोल्ड मेडल जीता, उन, मेडल जीता उन्होंने, सांसद हैं पार्टी के, जो मोदी वन थी, ये मोदी टू अगर कहें सरकार को, तो उसमें वो मंत्री थे, उनको भी चुनाव मैदान में कहा जा सकता है उतरने के लिए।
जी।
तो वो इसलिए है क्योंकि वहां पे स्मूथ सेलिंग नहीं दिख रही है। कांग्रेस वहां आपसी झगड़े की वजह से कमजोर जरूर हुई है, लेकिन ऐसा कहा जा रहा है कि एक एंटी इनकम्बेंसी, एक एविडेंट एंटी इनकम्बेंसी जो सड़क पे दिखनी चाहिए वो नहीं है, और बीजेपी के अंदर भी नेतृत्व को लेकर काफी झगड़ा है।
नहीं दिखी अभी।
तो इसीलिए यह बैठक बहुत जरूरी थी। बैठक जो हुई उसमें तो तमाम चीजों पर चर्चा हुई होगी, कैसे घेरेंगे, कैसे जीत का रास्ता प्रशस्त करेंगे,
जी।
इसके अलावा मुझे लगता है कि जो वन टू वन बैठक हुई है, कहा यह भी जा रहा है कि वसुंधरा की शीर्ष नेतृत्व के साथ वन टू वन बैठक भी हुई, शायद उसमें वसुंधरा को इस बात के लिए तैयार किया गया है कि हम सामूहिक नेतृत्व में लड़ेंगे।
हम्म।
अब तक उनकी कोशिश ये थी, या उनके पूरे फैक्शन की कोशिश, एक बड़ा, एक, एक बड़ा वर्ग उनके साथ है विधायकों का भी, और यही उनकी स्ट्रेंथ रही है कि बहुत सारे विधायक अभी भी उनके समर्थन में हैं।
हम्म।
ये ऑल पावरफुल सेंट्रल लीडरशिप है।
जी।
दर्शकों को मालूम है कि नरेंद्र मोदी, Amit Shah, JP Nadda, ये तमाम ऐसे लोग हैं जो एक तरीके से सत्ता का केंद्रीकरण हो चुका है।
जी।
वो दिल्ली से बताया जाता है और वो एग्जीक्यूट होता है।
कर
जो क्षत्रप, जो क्षेत्र के बड़े नेता, प्रदेश के बड़े नेता, एक जमाने में स्ट्रेंथ हुआ करती थी बीजेपी की, वो पहले जैसे क्षत्रप अब नहीं है। इसलिए वो एग्जीक्यूट करते हैं जो सेंटर की तरफ से आदेश होता है। इस बात के लिए तैयार करना vasundhara raje को कि सामूहिक नेतृत्व में चुनाव होगा, यह भी एक सफलता के तौर पे देखा जाएगा।
हम्म। देखा जा रहा है, बिल्कुल।
वसुंधरा क्या रण से बाहर हो गई है? मैं ऐसा मानने को तैयार नहीं हूं। केंद्रीय नेतृत्व भले ही एक नया लीडर, एक नई लीडरशिप चाहता हो, वो इसमें सफल हो जाए कि वो वसुंधरा को सीएम के तौर पे प्रोजेक्ट नहीं करेंगे, लेकिन शायद इस बात पे सहमति बनी है, जो सूत्रों के हवाले से खबर आ रही है, कि एक सामूहिक नेतृत्व होगा, सब मिलकर चुनाव लड़ेंगे। वसुंधरा उनमें से एक होंगी बड़ी नेता के तौर पे।
सर, जब कल मीटिंग खत्म हुई, जब सब नेता बाहर आ रहे थे, तो वसुंधरा ने ऐसे संकेत भी दिए, वो हंसते हुए बाहर आ रही थी। उन्होंने कहा कि जो भी बातें बहुत पॉजिटिव बातें रही, सबने उस पर सहमति बरती। और ऐसी खबरें भी आ रही हैं कि जो अब पहला लिस्ट जारी किया जाएगा कैंडिडेट का, कैंडिडेट्स का राजस्थान में, उसमें vasundhara raje, satish poonia और राजेंद्र राठौर का नाम होगा। मतलब इन लोगों को पहले लिस्ट में बता दिया जाएगा कि आप कहाँ पे विधानसभा चुनाव लड़ने वाले हैं। तो कहीं ना कहीं वसुंधरा के लिए एक रास्ता अभी खुला हुआ है, वो अपने आप को उस रोड पे देख रहे होंगे कि पहले चुनाव जीत जाते हैं, उसके बाद हम तय करेंगे कि आगे क्या करना है।
देखिए, आप, आप उनको फोर्स करके बाहर नहीं कर सकते। इसलिए मैं बार-बार कह रहा हूं कि vasundhara raje, मैंने पिछले अपने जो आपने रिकॉर्ड किया था जिस समय मध्य प्रदेश में तमाम नेताओं को चुनाव मैदान में उतार दिया गया था, मैंने ये कहा था कि शिवराज सिंह चौहान और vasundhara raje में बुनियादी फर्क है।
हम्म, जी। बिल्कुल।
शिवराज सिंह चौहान 17-18 सालों से मुख्यमंत्री हैं, वो एक एंटी इनकम्बेंसी झेल रहे हैं।
जी।
राजस्थान में कांग्रेस की सरकार है, वहां कांग्रेस के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी है, बीजेपी के खिलाफ नहीं है।
नहीं।
और इसलिए vasundhara raje को फोर्स आउट कर देना, उनको बाहर कर देना, यह संभव नहीं है। बीजेपी के लिए हानिकारक हो सकता है, और बीजेपी के लिए अगर 23 हानिकारक होगा तो 24 भी हानिकारक हो सकता है।
भी हानिकारक होगा।
तो आप एक हद तक वसुंधरा को टीम कर सकते हैं कि आप मुख्यमंत्री पद की उम्मीदवार नहीं होंगी, सामूहिक नेतृत्व में चुनाव होगा, तो अभी तो वो फ्रेम में बने रहना चाहेंगी। उनके कितने लोगों को टिकट मिलता है, वो कितने फोर्स के साथ चुनाव लड़ती हैं और बाद में केंद्रीय नेतृत्व क्या फैसला करता है, वसुंधरा वहां इंटरवीन करेंगी क्या, या बड़ा गुट जो होगा वो वसुंधरा को नेता बनाने के पक्ष में होगा क्या, क्या केंद्रीय नेतृत्व इस जिद पे अड़ेगा कि हमें अब जो जेन नेक्स्ट कह रहा हूं मैं, एक नए जनरेशन को आगे बढ़ाना है, नेता के तौर पे स्टैब्लिश करना है, सालों लगते हैं स्टैब्लिश करने में, किसी को कमान दी जाएगी तभी वो स्टैब्लिश हो पाएगा, इसलिए कोई नया नेतृत्व आएगा क्या, ये सब दूर की कौड़ी हो गई है।
जी। जी।
अब ये जरूर है कि वसुंधरा वहां चुनाव मैदान में बनी रहेंगी, बड़े नेता वहां चुनाव मैदान में होंगे, जो मंत्री हैं रहे हैं वो चुनाव मैदान में होंगे।
जी।
लेकिन ये खबर भी आ रही है कि तमाम ऐसे लोग जो केंद्र में अभी सर्व कर रहे हैं, जो मोदी मंत्रिमंडल में हैं, वो भी चुनाव मैदान में उतरेंगे। ये एक तरीके का संदेश और संकेत होगा मौजूदा नेतृत्व को, राज्य के नेतृत्व को, कि हम बदलना चाहते हैं। क्या ये हो पाएगा? ये बहुत आसानी से नहीं कहा जा सकता, लेकिन हां, इसमें पार्टी सक्सीड कर गई है सेंट्रल लीडरशिप कि वो सबको साथ बिठाकर इस बात के लिए तैयार कर सके कि हम एक साथ सबके सब चुनाव लड़ेंगे।
मतलब बेसिकली अभी फिलहाल बीजेपी ने जो उसकी सबसे बड़ी परेशानी थी कि जो पार्टी के अंदर जो कलह मच रहा था उसको फिलहाल के लिए टाल दिया। क्या आपको लगता है कि जब ये बात या फिर लोगों के पास पहुंचेगी, हम भी खबरें दिखा रहे हैं, काफी ज्यादा न्यूज पोर्टल्स भी खबरें छाप रहे हैं कि हाँ ठीक है, सब कुछ ठीक हो गया, सब साथ मिलकर चुनाव लड़ेंगे, सब साथ प्रचार करेंगे, लेकिन फिर भी अशोक गहलोत के सामने आप किसी ना किसी को खड़ा करोगे, आपको खड़ा करना ही पड़ेगा ना। अब मोदी जी से प्रचार करा लोगे, पीएम मोदी आगे प्रचार करेंगे, लेकिन क्या वो फायदेमंद होगा?
देखिए, दो तरीके हैं चुनाव लड़ने के। एक जो एक न्यू नॉर्मल कह सकते हैं राजनीति में हो गया है कि आप प्रेसिडेंशियल फॉर्म में तब्दील कर देते हैं चुनाव को, कि एक पार्टी से या मुख्यमंत्री ये है उसके खिलाफ कौन,
जी।
या हमारा मुख्यमंत्री का उम्मीदवार ये, आपका कौन।
कौन?
जैसे केंद्र के स्तर पे होता है, बीजेपी ही पूछती है कि नरेंद्र मोदी तो हैं, आपके इंडिया का नेता कौन, तो कांग्रेस ये सवाल कर सकती है कि आपका नेता कौन।
हम्म। जी। कौन?
तो कांग्रेस से भी ये सवाल पूछा जाएगा क्या क्या आप ही, क्या अशोक गहलोत ही मुख्यमंत्री बनेंगे? ये सवाल उनसे भी हो सकता है।
जी।
इसलिए, और ऐसे बहुत सारे राज्य हैं जहां बीजेपी ने अपना मुख्यमंत्री का उम्मीदवार घोषित नहीं किया।
जी।
हरियाणा में उन्होंने खट्टर को घोषित नहीं किया था। उन्होंने महाराष्ट्र में जब देवेंद्र फडणवीस पीक पे आए तो उन्होंने देवेंद्र फडणवीस को घोषित नहीं किया था। उन सब जगहों पे नरेंद्र मोदी अपने इन्फ्लुएंस से चुनाव लड़ रहे थे, वो अपना इन्फ्लुएंस दिखा रहे थे, वो अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी को एड्रेस कर रहे थे और डबल इंजन के नाम पे वोट मांग रहे थे। मुझे लगता है कि नरेंद्र मोदी के नाम पे राजस्थान में वोट मांगा जाएगा, सामूहिक नेतृत्व के नाम पे राजस्थान में वोट मांगा जाएगा। लेकिन ये बात सही है कि जब तमाम ऐसे लोग जिनके बीच वो अंडरस्टैंडिंग नहीं है, वो सब उस दौड़ में अपने आप को कहीं ना कहीं देखते हैं कि मैं मुख्यमंत्री हो सकता हूं।
जी।
वो केंद्र शीर्ष नेतृत्व के इस आहट को समझते हैं कि वहां वो सत्ता का परिवर्तन चाहते हैं, वो जनरेशन चेंज देखना चाहते हैं, वो पीढ़ी का एक परिवर्तन के मूड में है, चाहे वो मध्य प्रदेश हो, चाहे वो छत्तीसगढ़ हो, चाहे वो राजस्थान हो।
छत्तीसगढ़ हो।
मैंने उस दिन भी कहा कि Raman Singh is virtually out, उनको बाहर करने में दिक्कत नहीं है, उनकी जगह पे उनके बेटे चुनाव लड़ सकते हैं, हो सकता है वो चुनाव भी ना लड़े, लेकिन वसुंधरा को इस तरीके से कोर्स करके आउट कर देना, फोर्स करके आउट कर देना, ये बहुत आसान नहीं है और कोई भी समझदार पार्टी ये करती हुई दिखाई नहीं देगी, क्योंकि मैसेज ये जाएगा कि अपने स्टैब्लिश्ड नेता को आप बाहर कर रहे हैं।
जी। हम्म।
तो इसलिए उन्होंने यहां तक उनको तैयार किया है, जो उनकी Amit Shah की, jp nadda की और बीएल संतोष की बैठक हुई है, उसमें वसुंधरा को इस बात के लिए तैयार किया गया है कि आप एक नेता होंगी, हम सामूहिक नेतृत्व में तैयार चुनाव लड़ेंगे और बाद में हम मुख्यमंत्री कौन होगा इसकी घोषणा करेंगे।
तय करेंगे।
तो पहला एक तरीके से केंद्र, केंद्र का जो केंद्रीय नेतृत्व है, शीर्ष नेतृत्व है, वो ये समझ सकता है कि हम इसमें कामयाब हुए कि आपस में एक अंडरस्टैंडिंग बनी, और वसुंधरा अपने आप को इस चीज में कामयाब पा सकती है कि वो अभी भी रेकनिंग में है, उनको बाहर नहीं किया जा सकता बाकी नेताओं की तरह।
जी।
तो ये विन विन सिचुएशन निकालने की कोशिश की गई है। बहुत आसान नहीं है इस स्थिति में चुनाव लड़ना, लेकिन कांग्रेस भी कुछ ऐसी ही
स्ट्रेटजी।
मतलब दिक्कतों से जूझ रही है। जब सचिन पायलट और अशोक गहलोत को एक टेबल पे बिठा दिया जाता है कि आप बैठे और आयरन आउट योर डिफरेंसेस, वो इतना आसान नहीं होता है।
जी।
लेकिन वो भी इसी तरीके से चुनाव लड़ रहे हैं। पांच साल की उनकी कोई भी सरकार होती है उनके खिलाफ कुछ एंटी इनकम्बेंसी होती है, सरकार के खिलाफ होगी। हालांकि उन्होंने तमाम ऐसी योजनाएं लागू की है सर, राजस्थान में जिससे वो जीत सके। वो इस रिवाज को बदलना चाहते हैं कि पांच साल के बाद सरकार बदलेगी, लेकिन मूलतः जो दो बड़े नेता हैं उनके अपने अपने फैक्शन हैं। बीजेपी भी अलग-अलग फैक्शन के साथ चुनाव मैदान में उतरेगी। क्या शीर्ष नेतृत्व उस दूरी को खत्म कर पाएगा, पाट पाएगा? मुझे इसमें शक लगता है।
मतलब बेसिकली भारतीय जनता पार्टी ने अभी ये तो तय कर लिया कि पहले चुनाव जीतते हैं, उसके बाद से तय किया जाएगा कौन मुख्यमंत्री बनेगा। वसुंधरा को भी सॉल्व कर लिया गया, वो भी हंसती मुस्कुराती आके बोलती हैं कि सब कुछ पॉजिटिव है, साथ मिलकर चुनाव लड़ने वाले हैं। यानी दो स्टेट का तय हो गया। मध्य प्रदेश में आपको मुख्यमंत्री का चेहरा नहीं मिलने वाला, राजस्थान में नहीं मिलने वाला, और कल हमने डिस्कशन किया था कि छत्तीसगढ़ में भी रमन सिंह आउट होने वाले हैं, वहां पे भी जो सेकंड जनरेशन की आप बात करते हैं सर, वो उसके लिए भी बीजेपी आगे कदम बढ़ाने वाली है। अगला कदम छत्तीसगढ़ ही होने वाला है। अब देखते हैं छत्तीसगढ़ से क्या फैसला आता है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही।
मैं एक और जानकारी दे दूं, तीस तारीख को सीईसी की बैठक है और वो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ को लेकर है, तो उसमें थोड़ी क्लैरिटी आ जाएगी छत्तीसगढ़ पे, जिस छत्तीसगढ़ की आपने बात की कि वहां क्या होने वाला है।
जी। हम्म।